हेलो एब्रीवाइन मैं हूँ आपके साथ कुशावजिती और आपका बहुत-बहुत स्वागत है अस्ट्रो साइंस में दर्शकों जब हम छोटे होते हैं तो हम आस्मान में जब देखते हैं कि एरोपलेन जा रहा है तो हमारे मन में यह खयाल बच्पन से आ जाता है कि हम बड़े ओके एरोपलेन में तो जरूर बैठेंगे तब ही से हम अपने सपने बुरने लगते हैं कि हम अमेरिका जाएंगे तो पही जाएंगे और वो सारे सपनों के लिए हम तयारी करने लगते हैं जब वो टाइम आ जाता है तो अब क्या वेरी किस्मत में ही नहीं है कि मैं भाहर जाके पढ़ाई करूं जॉब करूं ऐसा नहीं है आपकी किस्मत में जो है वह है वह तो प्तै है बिलकुल बट अगर हां अगर आपसे यह कहूं कि आपको सही डेट जरूर पता चल सकती आप कब जा सकते हैं आपको घूमने जाना या सेटल होने जाना है तो यह आपको खुद बताएगा आस्ट्रो साइंस एप यह एक ऐसा आप है जहां पे जब आप अपनी बर्थ डीटेल्स डालेंगे तो सब कुछ आपके जीवन में जो जो होने वाला है वो सब कुछ आपको साइंस आप को डाउनलोड करें और उसके बाद अपना प्रफाइल क्रिएट करने के लिए आपको पुरा नाम डालना है उसके बाद आपकी बर्थ डीटेल्स जो की अपका डेट ऑफ बर्थ टाइम आफ वर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ है तो चली आगे बढ़ते हैं तो अब हम प्रिंस जी की प्रोफाइल क्रिएट करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि आश्ट्रो साइंस अपका होम पेज ओपन है और भावना जी की जो प्रफाइल यहांपर क्रिएट हो रखी है अब इनके नाम पर हम क्लिक करेंगे और अड्ट प्रफाइल के आइकन पर हम जाएंगे हम यहां पर प्रिंस जी की प्रोफाइल क्रेट कर रहें तो उनका नाम डालेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर देखिए हमने प्रिंस जी का नाम डाला तो और उनकी जो डीटेल्स हमने डाली है उनका छोटा सा जिस्ट यहां पर आ गया है जैसे डेट अब वर्थ है टाइम अब वर्थ है प्लेस अब वर्थ और लैंग्विज प्रेफरेंस जो हमने हिंदी चूज किया था वो भी यहां पर नजर आ रहा है तो अब हम सीधा चलते हैं होम पेज़ पे तो यह है आस्ट्रो साइंस आप का होम पेज जब आप लोग भी अपनी प्रोफाइल क्रियेट करेंगे तो इस तरीके से आपका होम पेज ओपन होगा तो आपका नाम लिखा आ जाएगा लख मीटर यॉर डेस्टिनी और यह कैटिकरीज यह में कैटिकरीज हैं जैसे मैंने शुरुवात मैं बात करी थी कि आप बहर जाना चाहते हैं आपको लग रहा है कि मुझे एक स्पेसिफिक डेट पता चल जाए कि मेरे लिए सही टाइम बहर जाने का क्या है तो बिलकुल वो पता चलेगा आपको फॉरिंट ट्रिप की कैटिगरी पे यहां पे आपको डेट क साथ प्रेडिक्शन में मिलेगे कि आपके लिए वो टाइम बिलकुल आक्यूरेट है या नहीं तो यह जो कैटिगरी जैंब बिलकुल अभी लॉक का जो साइन है वो दिखा रही है बट इसी लॉक को हम अनलॉक करने वाले हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम रीड मोर के बटन पर क्लिक करेंगे और सीधा जाएंगे शुब और अशुब योग पर यानि की फुल लाइफ प्रेडिक्शन तो जैसे कि आप देख सकते हैं शुब अशुब योग पर लॉक का साइन आपको नजर आ रहा होगा तो यह लॉक का साइन जब हम अनलॉक करेंगे तो प्र तो अब सीधा हम चलते हैं शुब अशुब योग पर और मैं आपको बता दू शुब अशुब योग का मतलब है फुल लाइफ प्रेडिक्शन यानि कि आपकी आने वाली जिन्दगी में क्या-क्या अच्छा होने वाला है और क्या-क्या बुरा होने वाला है जब आप कमिडी भी देंगे जो गुरुजी द्वारा ही दी गई है तो जैसे कि यहां पर जब हमने शुब अशुब योग के यहां पर क्लिक कर रहा था टाप पे तो आप देख सकते हैं यहां पर सिलेक्ट यौ प्लान का पेज ओपन हो चुका है क्योंकि अब यह जैसी यह लौक थ कर टे हैं तो यहां पर यह तो यर प्रेमेंबरसिप प्लान करीते हैं तो आपके गर लाल किताब अमर्त वर्ष Origins की हडी कोपी आपकी घर भिजवाई जाएगी यदि अगर आप 5 साल या पांस साल से अधिक का प्रीम्यम प्लान लेते हैं तो आपकी घर लाल किताब अम्रित वश्ष जोतिष जनकुंडली तो भिजवाई जाएगी उसी के साथ में आप देखिए आपके घर पर ये बॉक्स ये वश्ष जोतिष का जनकुंडली का ये जो बॉक्स है वो भिजवाया जाएगा जो की इस बॉक्स की खास बात यहीं ये पास्वर्ड बॉक्स है जी हाँ अब पात साल की और पात साल से अधिक की जो आपकी जनकुंडली आप एक बार में तो नहीं पढ़ पाएंगे तो आपको टाइम चाहिए आप उससे सेफली रखना भी चाहते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि आप अपने जनकुंडली जो है कहीं आए गया है कि आप इस बॉक्स में अपनी जंकुंडली बिल्कुल आराम से सेफ तरीके से रख शकते हैं मैं आप सभी को खोल के दिखाती हूं कि अंदर से कैसा लगता है उससे आप देख सकते हैं यह आपकी जनकुंडली इस यह तरीके से रख कर आएगी और आप इसको बिल्कुल अराम से इसमें स्टोर करके रख सकते हैं तो और मैं दुवारा से मेंशन करूंगे आपको वॉक्स तब मिलेगा जब आप 5 साल या 5 साल से अधिक का प्रीमें मेंबर्शिप प्लान खरीते हैं तो चलिए वापस आते हैं और अब हम बात कर र पर क्लिक करेंगे तो यहां पर सिलेक्ट का पेज ओपन हो जाता है और यहां पर नाम आ रहा होगा जैसे कई लोगों का नाम यहां पर आ रहा है तो आपके उपर है कि आपको एक की या दोस्त की जितनी भी प्रीमें मेंबर्शिप प्लान आपको खरीदना है उनके आगया पेज ओपन हो गया है हम प्रिंज जी के लिए उपन अप्लाई करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर पेमेंट सक्सेस्फुल का जो पेज है वो उपन हो चुका है मुबारको प्रिंज जी जो हमने आपके लिए एक साल का प्रीमें मेंबर्शिप प्लान खरीद पे एक बार फिर से और जैसे कि आप सब्सक्राइब ने बताया था यह आपका नाम यहां पर लिखा जाएगा और आप देख सकते हैं पर प्रिंज जी की करेंट एज भी हां पर नजर आ रही है वो है 36 और सबसे खास बात यह है कि जैसे हमने पहले देखा था पर कैटेगरी हो चुका है तो चली सीधर चलते हैं शुब अशुब यौक पे यानि कि फूल लाइफ प्रेडिक्शं और मैंने बताया था आपके आने वले जो टाइम में क्या-क्यी अच्छा होने ओला है क्या-क्या बुरा होले वाल वह सबसाइगा तो चिद मस्शूब्स योग पे जाएंगे और जो भी prediction लिखी आएगी पहले तो हम bad prediction पढ़ेंगे और प्रिंश जी को बताएंगे कि उनकी life में क्या क्या अश्रोब योग है अश्रोब योगों के साथ में हम उने रेमिडी भी थेंगे तो यहाँ पे bad prediction अभी load हो रही है तो जैसे कि मैं पूरा विश्वास है यहाँ पे astro science app है जो भी prediction load होती है वो बिल्कुल accurate होती है आपकी life वे जो जो चल रहा है या होने वाला है या हो चुका है वो सब कुछ आपको astro science app ही बताता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं हाँ पे पहली prediction load हो चुकी है और यहाँ पे लिखा हुआ है आपका बच्पन कश्ट पूर्ण अवस्था में व्यातीत होता है आपकी बेहन भुवा ननन या साली या आपकी बेटी किसी ना किसी प्रकार किसे जीवन में दुखिया ही रहेंगी जीवन साथी के स्वास्त में खराबी के हालात पैदा होंगे या परिवार के किसी सदस्थे की वज़े से आपको ग्रह सुख में तनाफ पून सिथी का सामना करना पड़ेगा खर्चों की अधिक्ता रहेगी और कारेशेत्र में मुसीबते पैदा होती रहेगी आपकी सामाजिक प्रतिष्ठाक में गिरावट आएगी परिवार के सदस्यों से मिलने वाले सुख कमजोर हो रहेंगे कामकाज के लाब में कमी देखने को मिलेगी विरोधी वर्ग से किसी प्रकार के उत्पीरन का शिकार होना पड़ेगा सभाव में क्रोध और बेवजा के जिद्धी पन तथा बिना सूचे समझे अपने से अनुचिक व्यवार कर अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा में कमी करेंगे निजी आर्थिक शेत में परिशानी की संभावना है परिवार में मुकदमे के मामलों में परिशानिया बढ़ सकती है जिसके फल्सवरूप मान प्रतिष्ठा तथा आर्थिक हानी भी उठानी पढ़ सकती है कोट कचीरी से संबंदित मामलों में निड्ने आपके विरुद जाने की संभावना है जिसके कारण आपको मानसिक परिशानी मिल सकती है कारवार में भी लाब का सुख हासल नहीं होगा आपको अपने खुद के कामों में अच्छी सपलता नहीं मिल पाएगी किसी भी प्रका कार्द लेना आपके लिए हानिकारक होगा विवाहित बेहन और विवाहित बेटी को लंबे समय तक अपने घर ना रहने देना और आपके कामकाज रह सुक और रुपे पैसे से संबंदित दिक्कते पैदा करेगा और उनका आपके घर में लंबे समय के लिए रहना उनके नीज जी आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है यहां पर जब आप रेमेडी करेंगे तो खुद आप देखेंगे कि आपकी लाइफ कैसे बदलती है आपकी और आपके परिवार की भी क्योंकि हमने अभी प्रेडिक्शन में आपकी आसपास में आपके परिवार वाले आप सफेद रंग की चितकबरी गाय की सेवा से शुप्रभाव प्राप्त होगा पडोसी या भाय की बेटी की सेवा करने से लाब होगा अत्वा उनके साथ तालमेल अच्छा बना कर रखे तो यह रेमेडी है तो आपको करनी और जब आप यह करेंगे खुद देखेंगे कि कैसे सब कुछ आपकी लाइफ में ठीक होता है तो चलिए एक और प्रेडिक्शन पढ़ लेते हैं आपके लिए आपके जीवन साथी की बिगडी हुई बहन आपके अपने ही भाई बंधों के साथ मिलकर आपके ही जीवन साथी की मिट्टी खराब करेगी तो चलिए इसकी है आपको तो आप देख सकते हैं यहां पर फ्लोटिंग आइकन बटन है जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे जीडी वश्ष्ष्ट जोतिस अंसान के अनुभवी अचारयों से बात कर सकते हैं वह आपको और अच्छे से समझाएंगे कि आपको अपना उपाए किस तरीके से करना है तो जैसे कि यहां पर अगली रेमेडी हम पढ़ लेते हैं यहां पर लिखा है काली गाय जिसकी सींग खराब हो या जिसकी सींग ना हो उसकी सेवा करें हर मंगलवार मिठाई बाटे हर शुक्रवार गाय के घी से दीपक मंदर में जलाएं काले सफेद यान कर साफ चलते पानी में जल प्रभा करें 27 मंगलवार सफेद धोती काली किनारी वाली मंदिर में जवान पंडित को दे तो यह जो है रेमेडी आपको यह करनी है और आप खुद देखेंगे प्रिंच जी कि जो आपकी लाइफ पर प्रॉब्लम्स आ रही है वह कैसे सॉल्व ह तो अब वह सॉल्व होंगी तो मैं आपको बताऊंगी कि आपकी जो लाइफ कैसे ट्रांस्फर्म होती है अब हम वह जानेंगे गुड़ प्रेडिक्शन में तो चलिए गुड़ प्रेडिक्शन के बटन पर हम क्लिक करते हैं और जानते हैं कि प्रिंच जी जब रेमेडी कर लेंगे पूरी विथी पूर्वक जो भी उन्हें डाउट भी लगता है तो आप कंसल्ट अचारे के बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं उनसे पूछ सकते हैं और जब आप कर लेंगे तो खुद देखेंगे कि आपकी लाइफ कैसे बदलती है जैसे यहां पर पहली जारी रहेगी और आप हर मुसीबत का सामना करके जीतने वाले होंगे यानि कामयाब जरूर होंगे जोतिश का काम आपके लिए शुब होगा तो जैसे कि अभी हमने गुड प्रेडिक्शन में पढ़ा है अगर आपको काम से संबंदित कुछ कर्विजन है तो यहां पर बका और बकाईदाब की प्रेडिक्शन में भी लिखा हुआ है चलिए एक और प्रेडिक्शन पढ़ लेते हैं आप तीवर बुद्धी वाले होंगे और आप में पढ़ने लिखने कुछ नया सीखने या किसी भी काम का अनुभव ग्रहन करने की उत्सुकता होगे आप बहुत च समद्धी कारिया पत्र व्यवार कारिया दिमाग से समद्धित कारिया अच्छा फल देंगे आपको एजेंटों वकीलों से किसी ना किसी प्रकार का लाब मिल सकता है आपका स्वास्त भी उत्तम बना रहेगा तो जो भी अभी हमने पढ़ा है गुड प्रेडिक्शन में प्र होती है तो दर्शकों आज के लिए बस इतना ही अगर आप भी हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर कॉमेंट करें अपनी बर्थ डीटेल्स और साथ में प्रॉब्लम भी बताएं ताकि हम अपनी टीम से रिक्वेस्ट करके आपका कॉमेंट आश्ट्रो साइंस आप में जो भी आपने प्रॉब्लम लिखी है वो हम देखेंगे और आपको इस प्रॉब्लम का सल्यूशन जरूर देंगे तो हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपना ध्यान रखें खुश रहें अपने अनुरूप बिना किसी कंफ्यूजन के चला पाएंगे। ये देखिए आपकी कुंडली के बारे में यहां लिखा आता है कि आपकी कुंडली में मांगलिक दोश, कालसर्प दोश, गंडमूल दोश है या नहीं। की सबसे बड़ी खराबी यानि पित्र रिंड दोश और उसका समाधान मोटी अक्षरों में लिखा दिखाई देगा। ठीक इसके बाद यदि आपको कोई लंबी भीमारी है या भविश्य में होनी है तो ये विशेश स्वास्थे योग के कॉलम में साफ लिखा मिलेगा। नौकरी करें या व्यापार आपका स्वभाव, बारिवारिक संबंध, रुपाए पैसे के हालात, कोट कचेहरी के मामलों जैसी घटनाओं की जानकारी किस्मत की सांकडी में लिखी आती है। गुरुदेव ने खास तोर पर आपके लिए भाग्य की अशुभता की तारीखी आपकी वशिष्ठ जियोतिश कुंडली में यहां लिख कर दी हैं जिनसे आपको पता चलेगा कि आप अपनी जिंदगी में कौन सी तारीख से अमीर बनेंगे और किस तारीख से आपका भाग आपका साख देना शुरू कर देगा यहां आपको कर्श से मुक्ति की तारीख भी मिलेगी आपका वर्ष फल आपके किसी भी वर्ष के जन्म की तारीख से लेकर अगली जन्म तारीख के बीच में क्या-क्या शुभ और अशुभ घटित होगा यह आपके वर्ष फल में करना पड़ेगा ये भी यहां लिखा दिखाई देगा और हां एक बहुत सरूरी बात कि जन्म कुंडली में यदि कुछ आपके जीवन में खराबी के हालात हैं तो उसको सही करने के लिए आपको उपाए साथ ही लिखा मिलेगा इसलिए अपने जीवन के हर कंफ्यूजन को क्ल जोतिशीय ज्यान और सटीक गणना पर आधारित अपनी वशिष्ठ ज्योतिश जन्म कुंडली आज ही मंगवाएं अब आप अपनी वशिष्ठ ज्योतिश जन्म कुंडली एक पासवर्ड प्रोटेक्टिड बॉक्स में भी ले सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ निजी जानका आधारियां भी लिखी आती हैं जो आप किसी के साथ साजा नहीं करना चाहेंगे तो आज ही अपने भग्ये की हर क्लियर कंफ्यूजन की कंफ्यूजन क्लियर कर लीजिए